Students, chapter number five, continuity and differentiability. सबसे पहले इस चैप्टर का जो एक इंट्रोडक्शन है वो मैं आप लोगों को क्लियर कर देता हूँ बच्चों। रिवाइज सिलेबस के अकॉर्डिंग इस चैप्टर में से इस सेशन के अंदर एक्सरसाइज 5.8 जो कि रोलिस थ्योरम और मीन वैल्यू थ्योरम के ऊपर बेस्ड है वो हटा दी गई है। तो इस तरीके से आपके पास इस चैप्टर के अंदर ओवरऑल सेवन एक्सरसाइज हैं। इसमें क्या क्या आना है बच्चों? First exercise continuity, second exercise के अंदर आपको डिफरेंशिएबिलिटी और साथ में डिफरेंशिएशन के बेसिक कंसेप्ट देखने को मिलेंगे, और फिर कुछ एक्सरसाइज में एमओडी है, method of differentiation, and in last exercise 5.7 हम पढ़ेंगे सेकेंड ऑर्डर डेरिवेटिव। चैप्टर की इंपॉर्टेंस ही बनती है बच्चों, क्योंकि सारी चीज़ें इसी के अंदर हैं, स्पेशली जो डिफरेंशिएशन वाला पार्ट है इसी जगह देखने को मिलेगा। बहुत अच्छे से इसको कंप्लीट करना है, क्योंकि इसी से फिर कैलकुलस की जो दूसरी ब्रांच है आपकी इंटीग्रल कैलकुलस, वो आप लोगों को करनी है। डिफरेंशिएशन वीक रहेगा तो इंटीग्रेशन में वीकनेस बनी रहेगी। तो सबसे पहले हम लोग स्टार्ट करते हैं बच्चों इसके अंदर कंटिन्यूटी। अब कंटिन्यूटी और डिफरेंशिएबिलिटी के जो क्वेश्चंस हैं बच्चों, उसके लिए जो अवेयरनेस है पहले वो माइंड के अंदर क्लियर होना चाहिए। कुछ डू और डोंट्स हैं वो मैं क्लियर कर रहा हूँ। देखो, कंटिन्यूटी डिफरेंशिएबिलिटी का कोई भी क्वेश्चन आता है तो वो स्टूडेंट स्पेशली जो कॉम्पिटिटिव लेवल की तैयारी कर रहे हैं वो लोग क्या करते हैं, क्वेश्चंस को ग्राफिकल तरीके से जज करते हैं कि वो कंटिन्यूअस है, डिसकंटिन्यूअस है, डिफरेंशिएबल है या नॉन डिफरेंशिएबल है। तो इसके लिए मैं आप लोगों को क्लियर कर देता हूँ बच्चों, do not use graph for explanation of continuity and differentiability. Continuity differentiability के लिए आप ग्राफ को यूज में ना लें, अवॉइड करें बच्चों। हालांकि हार्ड एंड फास्ट नहीं है, लेकिन यहाँ जो कंसेप्ट है वो है बच्चों लिमिट का। कंटिन्यूटी और डिफरेंशिएबिलिटी का कोई भी एक्सप्लेनेशन या कोई भी क्वेश्चन आपको करना है तो सिर्फ और सिर्फ लिमिट की हेल्प से आप लोग करेंगे, ओके। फिर जब लिमिट की बात आती है तो लिमिट के अंदर भी फिर एक पॉइंट आता है बच्चों, लिमिट का एक रूल है जिसको हम लोग कहते हैं एल हॉस्पिटल रूल या एल हॉपिटल रूल। तो वो रूल है कंपेरेटिवली इजी भी है, लेकिन क्लियर करें ये जो रूल है आप लोगों के सिलेबस में है ही नहीं बच्चों, तो इसे अप्लाई नहीं करना है। Do not use L'Hospital rule for finding a limit, okay. अब जब मैंने कहा कि कंटिन्यूटी और डिफरेंशिएबिलिटी के अंदर लिमिट का रोल है, तो लिमिट के ऊपर जो पकड़ है बहुत अच्छी होनी चाहिए। हालांकि इलेवंथ का पोर्शन है, फिर भी एक रिवीजन हम लोग करेंगे लिमिट के ऊपर, और एक्चुअल जो क्वेश्चन है वो हम कंटिन्यूटी और डिफरेंशिएबिलिटी के साथ ही करेंगे। तो लिमिट क्या है बच्चों, लिमिट की जो डेफिनेशन है सबसे पहले तो वो क्लियर होनी चाहिए। एग्जाम वगैरह में नहीं पूछी जाती है, लेकिन एटलीस्ट पता तो हो कि लिमिट का मीनिंग क्या है, लिमिट क्या चीज़ है। थोड़ा सा इसको डिस्कस करते हैं, देन फिर लिमिट के मेथड्स वगैरह पर हम लोग आएंगे। तो लिमिट को समझने के लिए बच्चों एक जनरल कर्व, एक ग्राफ को मैं ले रहा हूं, x, x dash and y, y dash. Y is equal to f of x। बच्चों कोई भी एक कर्व अगर हम लोग लें तो इस कर्व के किसी point x is equal to a पर वैल्यू ऑफ फंक्शन तो निकालना आप लोग बहुत अच्छे से जानते हैं। Value of function at a point x is equal to a, जो कि होगा एफ ऑफ ए, ओके। लेकिन जब लिमिट की बात आती है तो लिमिट क्या कहती है, जब आप राइट हैंड साइड से अप्रोच करते हुए x is equal to a के काफी क्लोज, इनफाइनाइटली क्लोज, इतना क्लोज कि वो पॉइंट आपको दिखता ही नहीं है, उस पॉइंट के ऊपर जब आप पहुँचते हैं और उस पॉइंट को अगर मैं नाम दे देता हूँ बच्चों x is equal to a plus h, where h tends to zero, h zero नहीं है लेकिन जीरो की तरफ अग्रसर है, उसकी तरफ बढ़ रहा है, यानी कि इसका मीनिंग हो जाता है कि ये पॉइंट इस ए के काफी क्लोज हो जाता है। फिर इसी तरीके से लेफ्ट हैंड साइड से अप्रोच करते हुए ए के काफी क्लोज पॉइंट को हम लोग नाम देंगे x is equal to a minus h, x is equal to a minus h, a minus h, और यहाँ भी h जो है टेंड्स टू जीरो है बच्चों। अब इन दोनों पॉइंट्स के ऊपर x is equal to ऊपर वैल्यू ऑफ फंक्शन क्लियर नजर आ रहा है। अब इन दोनों पॉइंट्स के ऊपर हम वैल्यू ऑफ फंक्शन की बात करते हैं, मान लो तो इस पॉइंट के ऊपर वैल्यू ऑफ फंक्शन बनता है आपका f of a plus h, और x is equal to a minus h पर वैल्यू ऑफ फंक्शन बनता है बच्चों f of a minus h. तो इन दोनों नियरेस्ट पॉइंट के ऊपर फंक्शन जो अपनी वैल्यू देगा और अगर वो वैल्यू इक्वल आ जाती है तो वही इक्वल वैल्यू, वही कॉमन वैल्यू आपकी लिमिट कहलाती है। ओके, तो हम कह सकते हैं limit is a common expected value of the function at nearer to the point from both the side. और राइट हैंड साइड पर जब इस पॉइंट के ऊपर आप वैल्यू ऑफ फंक्शन की बात करते हैं तो इसी को हम लोग कहते हैं बच्चों राइट हैंड लिमिट, और इसको हम लोग कहते हैं लेफ्ट हैंड लिमिट। प्रेजेंटेशन क्या होगा, नोटिफिकेशंस क्या होंगे, जरा इसको समझना है। जब भी आप राइट हैंड लिमिट की बात करते हैं, कोई भी क्वेश्चन हो यहाँ से स्टार्ट होगा, इस नोटिफिकेशन के साथ स्टार्ट होगा। Limit x tends to a plus, ये ए प्लस ये बता रहा है कि आप राइट हैंड साइड के ऊपर जो पॉइंट है उसके ऊपर लिमिट की बात कर रहे हैं, तो और इसको हम लिखते हैं एफ ऑफ एक्स। और इसी तरीके से एल एच एल की जब बात करेंगे तो इसको लिखा जाएगा बच्चों limit x tends to a minus. A minus का मतलब माइनस ए बिल्कुल भी नहीं है, ए माइनस केवल एक नोटिफिकेशन है जो बताता है लेफ्ट हैंड लिमिट का presentation, notification f of x. Okay, तो आर एच एल और एल एच एल एक बड़ा पार्ट होगा कंटिन्यूटी डिफरेंट, कंटिन्यूटी के अंदर डिफरेंशिएबिलिटी में डेरिवेटिव निकालते वक्त। तो इस प्रेजेंटेशन के साथ आप हर क्वेश्चन की स्टार्टिंग लेंगे। फिर according to nature of function आप लिमिट के मेथड डिसाइड करते हैं, लिमिट निकलती चली जाएगी। <clears throat> चूँकि मैंने कहा बच्चों कि R H L equal to L H L होने पर ही लिमिट एग्जिस्ट करेगी और वही लिमिट कहलाती है, तो R H L equal to L H L का मतलब हो जाता है existence of limit at a point x is equal to a. R H L equal to L H L जो नोटिफाई करेगा एग्जिस्टेंस ऑफ लिमिट को, एग्जिस्टेंस ऑफ Limit at a point x is equal to a. अब जब ये दोनों चीज़ें बराबर होगी बच्चों तो आर एच एल और एल एच एल का एक कंबाइंड प्रेजेंटेशन भी जाता है। वो प्रेजेंटेशन क्या है? जब भी R H L is equal to L H L है तो इसका मतलब हो गया limit x tends to a only f of x. तीनों में डिफरेंस है। ए प्लस का मतलब R H L, A minus का मतलब एल एच एल, और limit x x tends to a अगर कहीं लिखा है तो इसका मतलब हो जाता है कि इस पॉइंट के ऊपर लिमिट एग्जिस्ट कर रही है, आर एच एल भी निकलेगी, एल एच एल भी निकलेगी और सेम आएगी। तो this is the definition of limit. इसी चीज़ को कुछ और ग्राफ से भी हम लोग बड़ी आसानी से क्लियर कर सकते हैं बच्चों। जैसे कुछ ग्राफ हम लोग डिस्कस करते हैं, इससे और बड़ी आसानी से आप लोगों को चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। जैसे मॉड ऑफ एक्स का ग्राफ है बच्चों, बड़ा कॉमन सा ग्राफ है, ये आप जानते हैं। और एक ग्राफ मैं ले रहा हूँ सिग्नम फंक्शन, है ना। सिग्नम फंक्शन भी आप लोगों ने देखा हुआ है, one minus one and at x equal to zero zero. तो जरा यहाँ पर लिमिट को थोड़ा सा अगर हम लोग समझने की कोशिश करें at a point x equal to zero इन दोनों ग्राफ के अंदर, तो क्या मीनिंग निकल के आता है देखें जरा। मैंने कहा जीरो के जीरो पर लिमिट को डिस्कस कर रहे हैं हम लोग, फंक्शन है मॉड ऑफ एक्स, यहाँ जीरो पर लिमिट को डिस्कस करेंगे, फंक्शन है सिग्नम, सिग्नम फंक्शन। तो इस जीरो के राइट हैंड साइड और लेफ्ट हैंड साइड पर जो नियरेस्ट पॉइंट है उस पॉइंट के ऊपर वैल्यू ऑफ फंक्शन को डिस्कस किया जाता है बच्चों। देखें जरा, राइट हैंड साइड से अप्रोच करते हुए आप जब जीरो के काफ़ी क्लोज आएंगे तो फंक्शन की वैल्यू भी हम देख रहे हैं कि धीरे धीरे किस ओर मूव कर रही है, जीरो की तरफ मूव कर रही है। और इसी तरीके से लेफ्ट हैंड साइड से अप्रोच करते हुए जीरो के काफ़ी क्लोज पॉइंट पर जब आप आएंगे तो हम देख रहे हैं कि वैल्यू ऑफ फंक्शन ये y equal to x, ये y is equal to minus x, तो वैल्यू ऑफ फंक्शन भी किसकी तरफ मूव कर रहा है, धीरे धीरे जीरो की तरफ मूव कर रहा है। यानी कि जो कॉमन एक्सपेक्टेड वैल्यू निकल के आने वाली है बच्चों वो है जीरो। तो हम कह सकते हैं कि जीरो पर जो लिमिट निकल के आएगी फाइनली वो क्या होगी, जीरो। सिग्नम फंक्शन की अगर बात करें तो क्या हो रहा है, जब आप राइट हैंड साइड से जीरो की तरफ अप्रोच कर रहे हैं तो वैल्यू ऑफ फंक्शन मूव कर रहा है वन की तरफ, और जबकि लेफ्ट हैंड साइड से आप जीरो की तरफ अप्रोच कर रहे हैं तो वैल्यू ऑफ फंक्शन मूव कर रहा है माइनस वन की तरफ। आर एच एल तो वन होगा, L H L minus one होगा, and R H L is not equal to L H L. तो इसका मीनिंग ये निकल के आता है बच्चों, limit does not exist at x equal to zero. In that case limit exist कर रही है और इस केस के अंदर लिमिट एग्जिस्ट नहीं कर रही है। तो ये कुछ लिमिट का डेफिनेशन और लिमिट के कंसेप्ट को हमने समझा है। बट एक्चुअल में जो क्वेश्चन करने की बात आती है बच्चों वो है मेथड्स। लिमिट के जो मेथड्स हैं वो बहुत अच्छे से आने चाहिए। तो लिमिट के कुछ मेथड्स को हम लोग देखते हैं। लिमिट कैलकुलेट करने के लिए आपके पास कौन-कौन से मेथड होंगे, है ना, वो डिस्कशन सबसे पहले हम लोग कर रहे हैं। कोई भी एक फंक्शन आपको दिया जाएगा, उसकी लिमिट अगर कैलकुलेट करनी है तो जैसे बच्चों यहाँ मैं थोड़ा सा एक limit x tends to a f of x, ये जनरल फॉर्म रिप्रेजेंट किया। अब अकॉर्डिंग टू द फ़ंक्शन, इस फ़ंक्शन की नेचर के अकॉर्डिंग आप अपना मेथड ऑटोमेटिकली सेट कर लेते हैं। बहुत सिंपल होता है। Limit x tends to f of x, जैसे फॉर एग्जांपल बच्चों मैंने लिखा limit x tends to zero two x plus one find करो, इसकी लिमिट फाइंड करो। तो सबसे पहले आप लोग हर क्वेश्चन के अंदर इसी मेथड को यूज करेंगे, जैसा इसका नाम है डायरेक्ट सब्स्टिट्यूशन मेथड, यानी x जिस पॉइंट की तरफ अप्रोच कर रहा है वो पॉइंट आप डायरेक्टली यहाँ पुट कर देते हैं। X की जगह आपने जीरो पुट किया, zero plus one is equal to one, एक फाइनाइट वैल्यू आपको मिलती है। यही फाइनाइट वैल्यू क्या कहलाएगी, लिमिट कहलाएगी। लेकिन फिर बात आती है कि अगर ऐसा क्वेश्चन नहीं आया, डायरेक्ट सब्स्टिट्यूशन नहीं, तो फिर कब कहाँ कौन से मेथड्स को हम लोग यूज में लेंगे, तो वो चीज देखो। डायरेक्ट सब्स्टिट्यूशन, x की जगह वैल्यू पुट करने पर अगर वैल्यू आपको डायरेक्ट मिल रही है, इस मेथड के साथ आगे बढ़ो। लेकिन कुछ क्वेश्चंस ऐसे होंगे बच्चों, जैसे कुछ ये फॉर्मेट मान लो आपको मिला, limit f of x upon g of x, कुछ इस तरीके से। मान लो एक क्वेश्चन हम लोग बनाए, limit x tends to one x square minus one upon x minus one, मान लो ये क्वेश्चन आया। अब आपने डायरेक्ट सब्स्टिट्यूशन मेथड काम में लिया, x की जगह वन पुट किया, वन माइनस वन जीरो, यहाँ भी x की जगह वन पुट किया, वन माइनस वन जीरो, ये फॉर्म बन रहा है। तो एक्चुअल में ये आपकी वैल्यू नहीं है, ये लिमिट नहीं है, इसको हम लोग कहते हैं इनडिटर्मिनेंट फॉर्म। क्या बोलेंगे? इनडिटर्मिनेंट फॉर्म। तो जब भी इनडिटर्मिनेंट फॉर्म आती है तो उस केस के अंदर according to the nature of function आप अपना मेथड डिसाइड करते हैं कि फैक्टराइजेशन करें, रैशनलाइजेशन करें, अगर कहीं ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन है तो उसको अप्लाई करें, कुछ इस तरीके से। अब यहाँ पर क्या किया जा सकता है, पॉलिनोमियल नजर आ रहा है ऊपर, इस तरह का कोई भी क्वेश्चन आए आप सबसे पहले फैक्टराइजेशन की तरफ बढ़े। ये देखो बहुत सिंपल, फैक्टर किया आपने x plus one x minus one upon x minus one, तो ये फैक्टर आपका कैंसिल हुआ, x की जगह आपने वन पुट किया, फाइनल आंसर क्या आ गया, टू आ गया। ठीक है, तो इसी तरीके से रैशनलाइजेशन बड़ा कॉमन सा वर्ड है, काफी कैलकुलेशन में हम यूज करते हैं। किस तरह के फंक्शन पे ये यूज होगा सोच के देखो, वो सभी फंक्शन जहाँ स्क्वायर रूट क्रिएट होगा वहाँ पर आप इसको अप्लाई कर सकते हो। और इन सबसे रिलेटेड क्वेश्चन अभी कंटिन्यूटी में करेंगे हम लोग, यहाँ ज्यादा टाइम नहीं देंगे। फिर बात आती है बच्चों रैशनलाइजेशन, अंडर रूट के अंदर कोई भी एक्सप्रेशन दिखे, for example limit x tends to zero under root one plus x minus one upon x, जैसे ये क्वेश्चन है बच्चों, x की जगह जीरो आपने पुट किया, वन से वन कैंसिल हुआ, जीरो आया, और यहाँ भी x की जगह ज़ीरो पुट किया, ये ज़ीरो आया, zero by zero indeterminate form. तो अब आपकी एक कैलकुलेशन ऐसी होनी चाहिए जिससे कि एक फाइनाइट वैल्यू मिले। इन सभी मेथड के लिए कॉमन स्टेटमेंट दे देता हूँ। क्वेश्चन कोई सा भी आए, आप एक ऐसी कैलकुलेशन करने की कोशिश करें जिससे कि एक फाइनाइट वैल्यू की तरफ आगे बढ़ सके, है ना। कुछ केस ऐसे भी आते हैं जहाँ नॉट डिफाइन का केस होगा, बट ज़ीरो बाई ज़ीरो ना क्रिएट हो, इनफाइनाइट बाई इनफाइनाइट क्रिएट ना हो, इनफाइनाइट माइनस इनफाइनाइट क्रिएट ना हो। ये कुछ स्टैंडर्ड्स इनडिटर्मिनेंट फॉर्म्स हैं, होने को और भी हैं, बट बोर्ड लेवल पे आपको ये तीन देखने को मिलेंगी। ओके, अब मान लो जैसे ये फंक्शन आया, तो अब फाइनाइट वैल्यू की तरफ पहुँचने के लिए क्या अप्रोच होगी? आप रैशनलाइज करेंगे, अपोजिट साइन से डिवाइड एंड मल्टीप्लाई। तो कुछ इस तरीके से इन क्वेश्चंस को बड़ी आसानी से आप लोग कर पाएँगे और एक कंप्लीट प्रैक्टिस मैं कंटिन्यूटी के अंदर लिमिट की आप लोगों को देने वाला हूं। फिर देखो, एक काम के पॉइंट पर आ रहे हैं बच्चों, यहां मिस्टेक देखने को मिलती है, लिमिट ऑफ ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन, है ना। तो सबसे पहला पॉइंट, इससे रिलेटेड क्वेश्चंस को करने के लिए आपके पास सिर्फ और सिर्फ ये दो स्टैंडर्ड फॉर्म्स है जिनको आप डायरेक्टली यूज में ले सकते हैं। तो first one sine theta upon theta is equal to one, and another limit theta tends to zero tan theta upon theta is equal to one. इन दोनों स्टैंडर्ड रिजल्ट्स को आप डायरेक्ट काम में ले सकते हैं। इसके अलावा कुछ भी स्टैंडर्ड नहीं है बोर्ड लेवल पे, ये क्लियर कर देता हूं। जैसे एक क्वेश्चन है <clears throat> बड़ा ही कॉमन, जैसे मैं लिखूंगा, जो जिन स्टूडेंट्स ने लिमिट थोड़ा बहुत भी पहले अगर पढ़ रखा है तुरंत इसका जवाब दे पाएंगे। Limit x tends to zero one minus cos x upon x square, बड़ा कॉमन क्वेश्चन, बच्चों को इसका आंसर रटा हुआ रहता है बिल्कुल। कितना बोलो, कितना आएगा? वन बाई टू। ओके, अब इस तरह के क्वेश्चंस इन बिटवीन जब क्रिएट होते हैं मेजर क्वेश्चंस के अंदर और स्टूडेंट इसका डायरेक्ट आंसर यूज में लेता है, तो उस केस में नंबर कटते हैं बच्चों। बोर्ड का एग्जाम दे रहे हैं आप लोग, इस चीज को हमेशा याद रखो, आंसर की तरफ मत भागो। हर क्लास के अंदर मैं कहता हूँ स्टेप वाइज मार्किंग होती है, है ना। अब इस तरीके की सिली मिस्टेक कर गए आप लोग, चार नंबर का क्वेश्चन है, दो नंबर मिल गए, दो नंबर फ्री के कट गए, जबकि इसका प्रूफ आप लोगों को आता है जो कि बहुत ही सिंपल है। मैं बता रहा हूं, देखो limit x tends to zero, do not use directly again, ये एक पॉइंट और काम का है ट्रिग्नोमेट्री के अंदर। तो ट्रिग्नोमेट्री फॉर्मूले काम में लेंगे जो हम लोगों को याद है बहुत अच्छे से। One minus cos two theta, standard form पता है ना, one minus cos two theta, और नहीं भी पता तो ऐसे छोटे छोटे रिजल्ट डायरेक्ट याद होने चाहिए, टू साइन स्क्वायर थीटा। तो इसी स्टैंडर्ड को अगर यहाँ काम में लेंगे, सब मल्टीपल में जाएगा ये, तो ये बनेगा बच्चों two sine square x by two upon x square.
ठीक है। अब यहाँ से वन बाई टू तक जाने के लिए क्या अप्रोच होगी? ट्रिग्नोमेट्री में दो ही थॉट चलेंगी। अगर कहीं साइन आ गया तो sine theta upon theta create करो, कहीं टेन आ गया तो टेन थीटा अपॉन थीटा, और अगर दोनों नहीं आए तो फिर इन फॉर्म तक पहुंचो by formula of trigonometry. Okay, चलो now limit x tends to zero, two constant है, रूल वाइज ये बाहर आ जाएगा, दोनों पे स्क्वायर है, देखो साइन पे भी स्क्वायर, एक्स पे भी स्क्वायर, तो इसको लिख सकते हैं हम लोग sine x by two upon x का होल स्क्वायर लिख सकते हैं। ये दो से तीन लाइन का प्रूफ है, देना होगा। अब अप्रोच ये होती है थीटा और ये थीटा देखो सेम होना चाहिए तभी जाके वन बनेगा। यहाँ है एक्स बाई टू, यहाँ है एक्स, थीटा को सेम बनाने के लिए आप टू से डिवाइड एंड मल्टीप्लाई कर दो। ये देखो sine x by two upon x by two, two तो कांस्टेंट है बाहर आ जाएगा, ये वन क्रिएट हो जाएगा। पूरा प्रेजेंटेशन देने की जरूरत नहीं है, यहाँ आ जाओ, यहाँ पहुँच जाओ, ये टू टू जा फोर स्क्वायर बाहर, और इस तरीके से ये मिलेगा बच्चों आपको वन बाई टू। ओके, तो इसी से मिलते जुलते दो रिजल्ट और हैं, काफी क्वेश्चन है बोर्ड में आए हुए हैं, अभी बताऊँगा तुम लोगों को। अब मान लो इसी क्वेश्चन के अंदर स्लाइटली चेंज कर देता हूँ बच्चों में, ध्यान देना। अब इस बार क्वेश्चन है आपके पास limit x tends to zero, ये तीनों सेपरेटली इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि इनका यूज आना है। अब इस बार मैं one minus cos two x कर देता हूँ अपॉन एक्स स्क्वायर, सेम चीज यार, one minus cos two x का फॉर्मूला तो बिल्कुल डायरेक्ट आप काम में लें, कितना हो जाएगा two sine square x upon x square, दोनों पे square, sine theta upon theta one, final result होगा बच्चों टू। तो इसी तरीके से एक रिजल्ट और बनता है, वो भी बता देता हूँ। एक जाता है आपका limit x tends to zero one minus cos four x upon x square के ऊपर, तो वही सेम फॉर्मूला लगाते जाओ, होता ये ये एंगल जस्ट हाफ हो जाता है, फोर एक्स है ना तो टू में कन्वर्ट हो जाएगा, एक्स था तो एक्स बाई टू हो गया, टू एक्स था तो एक्स हो गया, सिक्स एक्स होगा तो थ्री एक्स हो जाएगा। इस तरीके से इसको डायरेक्टली याद रखो। Limit x tends to zero, sine के अंदर ये बनेगा two sine square two x, जैसा मैंने कहा था जस्ट हाफ हो जाता है, अपॉन एक्स स्क्वायर, देख रहे हो। अब ये टू आपका कांस्टेंट है, ये आ गया बाहर, दोनों पे स्क्वायर दिख रहा है, sine square and x square, क्या हो सकता है, होल स्क्वायर कर सकते हैं हम लोग। तो sine two x upon x का होल स्क्वायर बन गया। अब फिर से देखो थीटा को सेम बनाना है, यहाँ टू है, टू से divide and multiply, sine theta upon theta कितना वन, टू का स्क्वायर बाहर आएगा फोर, फोर टू जा एट। लिमिट के नेक्स्ट टू मेथड की अगर और बात करें बच्चों, सब्स्टिट्यूशन मेथड, एक अच्छा मेथड है। अब क्वेश्चंस के साथ इसको हम लोग डिस्कस करेंगे कंटिन्यूटी में। Limit of exponential and logarithm function से रिलेटेड ये दो स्टैंडर्ड फॉर्मूले आप लोग डायरेक्टली यूज कर सकते हैं, इनके लिए मना नहीं है। जैसा कि आप लोग देख रहे हैं limit x tends to zero e to the power x minus one upon x one directly use में ले सकते हो, एंड सिमिलर लॉग से रिलेटेड। तो इन सभी मेथड्स का यूज असल में एक अच्छी प्रैक्टिस हम लोग कंटिन्यूटी और डिफरेंशिएबिलिटी के साथ करेंगे बच्चों। तो अब बात करते हैं हमारी एक्सरसाइज 5.1 की, जो कि है कंटिन्यूटी। तो इसको हम लोग डिस्कस करते हैं बच्चों। सबसे पहले कंटिन्यूटी क्या है, लिमिट हमने पढ़ा और लिमिट का रोल किस तरीके से कंटिन्यूटी के अंदर आने वाला है उस चीज़ को हम लोग डिस्कस कर रहे हैं। कंटिन्यूटी की डेफिनेशन पर जाने से पहले वही सारी चीज़ जो बच्चों अभी मैंने लिमिट के अंदर डिस्कस की थी, जरा उसके ऊपर आते हैं। देखो, कंटिन्यूस फंक्शन और डिसकंटिन्यूस फंक्शन के बीच जजमेंट लेना बहुत सिंपल है। एक ऐसा फंक्शन जिसका ग्राफ बनाते वक्त पे, पेन नॉन स्टॉप चले, कहीं से उठे नहीं। यहाँ से हमने स्टार्ट किया, ये पेन चला आपका, यहाँ आके रुका, ठीक है, पेन नहीं उठना चाहिए, इसका मतलब वो ग्राफ क्या होगा, कंटिन्यूअस होगा। और कहीं अगर आपने ग्राफ बनाते वक्त उसकी कंडीशन के अकॉर्डिंग पेन उठाना पड़ गया तो इसका मतलब हो गया बच्चों वो फंक्शन उस पॉइंट के ऊपर डिसकंटिन्यूअस कहलाएगा। ये कंटिन्यूअस और ये वाला डिसकंटिन्यूअस। लेकिन इन सब चीज़ों को थियोरेटिकली थोड़ा सा हम लोग समझते हैं कैसे इसका यूज होगा। देखो, y is equal to f of x, अगर कोई भी हम लोगों ने एक फंक्शन लिया बच्चों, y is equal to f of x, कोई भी एक फंक्शन लिया, तो ये फंक्शन कंटिन्यूअस है या डिसकंटिन्यूअस है, इसको चेक करना, इसकी थ्योरी क्या कहती है, किसी भी पर्टिकुलर पॉइंट पर ये ब्रेक होगा। अब उस पॉइंट के ऊपर क्या-क्या डिस्कस करना होता है जिससे कि आप ये कंफर्म कर पाए कि फंक्शन कंटिन्यूअस है या discontinuous. Continuity of the function at a point x is equal to a, ये हमारा मेन टारगेट है, इसको हम डिस्कस कर रहे हैं। थ्योरी वही है, x is equal to a के काफी nearest point x is equal to a plus h, और इसी तरीके से काफी close point x is equal to a minus h पर डिस्कशन जाएगा बच्चों। फिर से a plus h के ऊपर फंक्शन की वैल्यू निकालेंगे when h tends to zero, x is equal to a minus h पर फंक्शन की वैल्यू डिस्कस की जाएगी when h tends to zero. It means right hand limit और लेफ्ट हैंड लिमिट निकालेंगे। पढ़ा भी लिमिट की डेफिनेशन के अंदर क्या निकालेंगे, राइट हैंड लिमिट, और यहाँ क्या निकालेंगे, लेफ्ट हैंड लिमिट। और x is equal, एक एक्स्ट्रा वर्क और हमें करना है, x is equal to a पर फंक्शन की वैल्यू f of a और हम निकालेंगे। तो अगर ये तीनों values right hand limit, left hand limit and value of function at a point, ये तीनों अगर सेम आ जाते हैं, इक्वल आ जाते हैं, तो इसका मतलब तो होगा बच्चों फंक्शन क्या है, कंटिन्यूअस है, फंक्शन टूटा हुआ, ग्राफ टूटा हुआ नहीं है इस पॉइंट के ऊपर। लेकिन अगर इन तीनों में से कोई भी दो, एनी टू इक्वल नहीं है, तो उस केस के अंदर ये फंक्शन आपका डिसकंटिन्यूअस कहलाएगा। तो वेरी सिंपल थ्योरी, देखो आप डेफिनेशन को, A function f of x is said to be continuous, एक फंक्शन कंटिन्यूअस कहलाएगा x is equal to a point पर if limit x tends to a f of x is equal to f of a। पहले इस सिंबल को समझो क्या कहना चाह रहा है। Limit x tends to a f of x का मतलब है लिमिट एग्जिस्ट कर रही है, R H L equal to L H L है, the combined form बताया था अभी, ऐसे भी रिप्रेजेंट कर सकते हैं। एंड अनदर फॉर्म और इसका है जो सिंबॉलिकली हम रिप्रेजेंट कर सकते हैं बच्चों। Symbolically f is continuous at x is equal to a if, ये देखो limit h tends to zero a minus h, किसको बता रहा है, लेफ्ट हैंड लिमिट को। Limit h tends to zero f of a plus h, किसको बता रहा है, राइट हैंड लिमिट को। और x is equal to a पर f of a बताता है वैल्यू ऑफ फंक्शन को। तीनों बराबर, R H L, L H L and value of function तीनों बराबर, इसका मतलब फंक्शन कंटिन्यूअस कहलाएगा। ओके, तो इन्हीं सब चीजों को और क्वेश्चन के पॉइंट ऑफ व्यू से मैं थोड़ा सा और क्लियर कर रहा हूं। देखो बच्चों, अब किसी भी फंक्शन की कंटिन्यूटी अगर आपको चेक करनी है, कोई भी एक फंक्शन आपको दिया f of x is equal to एक फंक्शन आपको मिलेगा और उस फंक्शन की कंटिन्यूटी एक पर्टिकुलर पॉइंट के ऊपर a belongs to R अगर हम कंसिडर करें, ए कुछ भी हो सकता है, उस पर कंटिन्यूटी को डिस्कस करने का मतलब है आपको राइट हैंड लिमिट निकालना है। क्या कैलकुलेट करना है, राइट हैंड लिमिट। इसका नोटिफिकेशन आप ये काम में लेंगे बच्चों, limit x tends to a plus f of x. A plus का मतलब मैं क्लियर करूं किसको रिप्रेजेंट करेगा, x is greater than a को, ऐसे इसको समझो। और एल एच एल आप निकालेंगे, इसके लिए जो इसका नोटिफिकेशन होगा, जो साइन होगा बच्चों, वो होगा a minus f of x. इस ए माइनस का मतलब होगा x less than a, और x is equal to a पर फंक्शन की वैल्यू निकाली जाएगी f of a। ये तीन चीजें आपको कैलकुलेट करनी होती हैं, वन, टू एंड थ्री। जब ये तीनों बराबर होंगी तो आपका फंक्शन कहलाएगा कंटिन्यूअस, अदरवाइज डिसकंटिन्यूअस। ग्राफ वगैरह को यूज में नहीं लेना है। और ये जो भी फंक्शन आपको मिलने वाला है, जिस भी फॉर्म में मिले, उसके अकॉर्डिंग आप लिमिट के मेथड जो भी मैंने डिस्कस किए उनको यूज में लो, बड़ी आसानी से क्वेश्चन कंप्लीट होंगे। तो इसी कंसेप्ट को और अच्छे से अगर हम लोग देखें बच्चों, इसी जगह मैं क्लियर कर रहा हूं। अच्छा, क्वेश्चन स्टार्ट करेंगे उससे पहले एक जनरल फॉर्म और बताता हूं। ये तीन फॉर्मेट मैंने बता दिए। अब क्वेश्चन किस किस तरीके से किस फॉर्म में आपको मिलने वाले हैं, दो तरह के फॉर्मेट देखने को मिलेंगे बच्चों। बिल्कुल यही चीज आने वाली है, देखो सब कुछ। एक क्वेश्चन आपको कुछ इस तरीके से मिलेगा, F of x, g of x ले लिया और एच ऑफ़ एक्स ले लिया। दो अलग अलग कंडीशन पे ये फ़ंक्शन डिफाइंड है और क्या है, एक जगह जी है, दूसरी जगह एच। ये ले लेते हैं, x is greater than equal to a और x less than a, और वो कहेगा कि पॉइंट ए के ऊपर कंटिन्यूटी को चेक करो, डिटरमाइन करो या डिस्कस करो। तो देखो तीन साइन चलते हैं, इसी जगह क्लियर कर दूँ, x is greater than a, x less than a और x is equal to a also, equality hold हो रही है। तो यहाँ पर ही क्लियर कर रहा हूँ ताकि क्वेश्चन करते वक्त दिक्कत ना आए। X is greater than a के आगे जो फ़ंक्शन लिखा है बच्चों, इससे आप डिसाइड करेंगे राइट हैंड लिमिट। क्या डिसाइड करेंगे? Right hand limit. X less than a के आगे जो फ़ंक्शन लिखा हुआ है, इससे आप डिसाइड करेंगे लेफ़्ट हैंड लिमिट। और x is equal to a के आगे जो फ़ंक्शन लिखा हुआ है उससे आएगा वैल्यू ऑफ़ फ़ंक्शन, यानी जी ऑफ़ x दो चीजें देने वाला है, राइट हैंड लिमिट और साथ में जी ऑफ़ ए। दो चीजें आपको यहाँ से मिलेंगी और लेफ़्ट हैंड लिमिट मिलेगी x less than a से। तो इस तरीके से इसको जर्नल तरीके से दिमाग में रखो, greater than R H L, less than L H L और x is equal to a value of function. अब यही जो चीज है इसको एक दूसरे फॉर्म के अंदर भी क्वेश्चंस के अंदर रिप्रेजेंट किया जाता है। क्या फॉर्म है देखें, यही जी ऑफ़ एक्स और एच ऑफ़ एक्स आपको कुछ इस वे में भी दे सकता है वो, x is not equal to a और x is equal to a. ये दो फॉर्मेट आपको मिलने वाले हैं, पूरे बत्तीस क्वेश्चन है, इसी तरह के क्वेश्चन आप लोगों को फॉर्मेट में मिलेंगे। अब यहाँ पे भी समझो चीज वही है, x is equal to a के आगे जो फ़ंक्शन h of x है, इस बार ये देगा वैल्यू ऑफ़ फ़ंक्शन यानी कि h of a, और x is not equal to a का मीनिंग क्या हुआ बच्चों, जो x यदि a के बराबर नहीं है तो या तो वो a से बड़ा होगा या फिर a से छोटा होगा, यानी RHL भी आपको यही फ़ंक्शन देगा और LHL भी आपको यही देगा। देख रहे हो दोनों साइन कंबाइंड है, इन दोनों का कंबाइंड फॉर्म क्या है, ये है। तो जी ऑफ़ एक्स से आपको RHL भी मिलेगी और LHL भी मिलेगी। तो इन दोनों फॉर्मेट्स के ऊपर कुछ क्वेश्चंस हम लोग अभी एक्सरसाइज के प्रीवियस ईयर और जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं वो सब मैं करा दूँगा, इससे बाहर कुछ देखने को नहीं मिलता कंटिन्यूटी में, बड़ा कॉमन और सिंपल क्वेश्चन पूछते हैं। लेकिन उससे पहले कुछ पॉइंट्स हैं जो मैं आप लोगों को कह रहा हूँ। कुछ स्टैंडर्ड कंटिन्यूअस फंक्शन है बच्चों, एक तो ये याद रखो, है ना, इन इनमें से काफी कुछ आपको याद भी होंगे, बड़े सिंपल से कांस्टेंट फंक्शन, पॉलिनोमियल्स, मॉडुलस, ये पॉलिनोमियल, रैशनल, तो ऑल ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन, रेस्पेक्टिव डोमेन लिखा हुआ है, ये सब कंटिन्यूअस होते हैं। कुछ आर के ऊपर होते हैं, कुछ अपने स्टैंडर्ड डोमेन के अंदर होते हैं, है ना। इसी तरीके से ऑल आईटीएफ अपने रेस्पेक्टिव डोमेन के अंदर होंगे। नाउ फिर अगर हम बात करें, कुछ सिंपल से पॉइंट हैं कंटिन्यूटी से रिलेटेड, आप लोग देखें ध्यान से। कोई भी दो फ़ंक्शन एफ और g be two real function continuous at a real number a, then कोई भी दो फ़ंक्शन किसी रियल नंबर ए के ऊपर यदि कंटिन्यूअस है तो दोनों का एडिशन सब्ट्रैक्शन, दोनों का मल्टीप्लिकेशन, डिवीजन, ये भी कंटिन्यूअस होगा। इसका मीनिंग इतना सा है, दो फंक्शन कंटिन्यूअस तो उनका एडिशन, सब्ट्रैक्शन, मल्टीप्लिकेशन और डिवीजन भी कंटिन्यूअस होगा। इस पर्टिकुलर कंडीशन में ये डिनोमिनेटर वाला जो पार्ट है नॉट इक्वल टू जीरो होना चाहिए। साथ में एक चीज और याद रख लो, इसके ऊपर लास्ट के फोर क्वेश्चन आप लोगों के पास है एक्सरसाइज के। कोई भी दो फंक्शन अगर कंटिन्यूअस हैं तो उनका कंपोजिट फंक्शन एफ ओ जी भी कंटिन्यूअस होगा बच्चों। कंपोजिट फंक्शन पढ़ा है अपन लोगों ने। तो इन सब पॉइंट्स के साथ हम एक्सरसाइज स्टार्ट करेंगे। पहले कुछ सिंपल क्वेश्चंस के साथ मैं आगे बढ़ रहा हूं ताकि आप प्रेजेंटेशन पेन को सही चलाना सीखें, है ना। जैसे एक सिंपल सा क्वेश्चन मैं ले रहा हूं, f of x is equal to two x plus three and two x minus three. ये डिफाइंड है x is greater than equal to two पर और ये डिफाइंड है बच्चों x less than to पर। बुक का क्वेश्चन है, स्टेटमेंट है, डिस्कस द, इसको ऐसे भी पूछा जा सकता है discuss the continuity of the function, but book में पूछा गया है find all the point where given function is discontinuous. वो सब पॉइंट फाइंड करके बताओ जहां पर दिया गया फंक्शन डिसकंटिन्यूअस है। तो इस तरह के क्वेश्चंस को कैसे करते हैं, देखो सबसे पहली बात, ऐसे तो बहुत सारे पॉइंट हो सकते हैं, कहां कहां हम लोग चेक करेंगे, लेकिन ये चीज मैं क्लियर कर दूं, एक पॉसिबल पॉइंट है केवल हमारे पास जहां पर फंक्शन डिसकंटिन्यूअस हो सकता है, बाकी जगह कंटिन्यूअस है। मतलब x is greater than two के आगे जितने भी पॉइंट हैं उस पर फंक्शन कॉमनली डिफाइंड है। X less than to के लेफ्ट साइड पर अगर आप टू के लेफ्ट साइड पर बढ़ते हैं तो उस पर भी फंक्शन कॉमनली डिफाइंड है। तो फंक्शन चूंकि कॉमन डिफाइंड है इस वजह से टू के आगे और टू के पीछे की अगर हम बात करें तो वहां पर फंक्शन बच्चों कंटिन्यूअस रहने वाला है। लीनियर फंक्शन वैसे भी दिख रहा है, डायरेक्टली भी कह सकते हैं। लेकिन और इन शॉर्ट अगर मैं बात करूं तो आप लोग ऐसे डिसाइड कर सकते हैं बच्चों, जिस पॉइंट के, जिस पर्टिकुलर पॉइंट के लेफ्ट और राइट साइड पर फंक्शन की नेचर, फंक्शन यदि अलग-अलग है, देख रहे हो अलग-अलग फंक्शन है, two x plus three and two x minus three, constant differ कर रहा है यहां पर, तो जिस पॉइंट के लेफ्ट और राइट साइड पर आपको फंक्शन अलग-अलग दिखे, यानी वही पॉइंट है जहां पर फंक्शन डिसकंटिन्यूअस हो सकता है, उसी जगह पॉसिबिलिटी है, कंफर्म नहीं कह सकते, तो चेक करना पड़ता है। तो आप सबसे पहले इस तरह के क्वेश्चंस में जहां लिखा हुआ होगा find all the point of discontinuity, सबसे पहले आप लिखेंगे we know that, we know that possible, we know that the possible, uh, possible point of discontinuity, possible The possible point of discontinuity is x is equal to 2। यही अकेला पॉइंट है जहाँ पर ये फंक्शन डिसकंटिन्यूअस हो सकता है। अब इसको चेक करना है, तो चेक करने के लिए तरीके दो हैं, एक तो डायरेक्ट बता देते हैं पहले, फिर प्रेजेंटेशन के साथ बताएँगे। देखो ग्रेटर देन 2 के आगे ये function direct substitution method, 2 2 जो फोर प्लस थ्री सेवन आ रहा है, इसका मतलब राइट हैंड लिमिट 7 होगी बच्चों। X लेस देन 2, ये लेफ्ट हैंड लिमिट देगा, अभी अभी सिखाई ये सारी चीजें। टू टू जो four minus three, four minus three one. तो हम देख रहे हैं कि आर एच एल और एल एच एल दोनों क्या है, सेम नहीं है। यहाँ 7 आ रहा है जबकि यहाँ पर 1 आ रहा है, इसका मतलब दिया गया function x is equal to 2 के ऊपर क्या है, डिसकंटिन्यूअस है सिंपली। अब बात आती है लिखने की, बोर्ड में लिखना पड़ेगा, यूँ थोड़ी ना स्टेटमेंट दे देने से काम चल जाएगा। I can see very clear the given function is discontinuous, या फिर ग्राफ बना दिया उससे कह दिया, बिल्कुल भी नहीं भाई। लेवल बहुत बड़ा नहीं होता क्वेश्चन में बोर्ड का, बहुत छोटे छोटे क्वेश्चन मिलेंगे, तो प्रेजेंटेशन ओके होना चाहिए। We know that the possible point of discontinuity is x is equal to 2। Now we have to check continuity at x is equal to 2। कैसे चेक करेंगे? आर एच एल का प्रेजेंटेशन, शुरुआत की क्वेश्चन है, बिल्कुल एक एक पॉइंट के साथ इसको मैं डिस्कस कर रहा हूं। देखो ये चीज मैंने बताई थी ना बच्चों नोटिफिकेशन के साथ कि आर एच एल जब भी निकालनी है सबसे पहले ये लिखेंगे आप लोग। अब ए वो पॉइंट है जिस पर आप कंटिन्यूटी चेक कर रहे हैं, यानी 2 पर चेक कर रहे हैं, तो अगली स्टेप आप ये लिखेंगे लिमिट। नहीं तो एक 4 मार्क के क्वेश्चन में लिखने के लिए कुछ बचता नहीं है। 2 प्लस, फिर से फील देते हैं, 2 प्लस का फील जस्ट लेना है, x is greater than 2, तुरंत यहां देखो और ये फंक्शन डिसाइड करो, ये फंक्शन लिख लिया हमने टू एक्स प्लस थ्री। फिर मेथड लगाओ लिमिट के, सिंपल लीनियर फंक्शन है, डायरेक्ट सब्स्टिट्यूशन मेथड से आंसर हमें मिल रहा है टू टू जा फोर प्लस थ्री सेवन। फिर आप एल एच एल को रिप्रेजेंट करें बिल्कुल उसी नोटिफिकेशन के साथ जो अभी सिखाया तुम लोगों को, यहां से स्टार्ट करो और ए की वैल्यू पुट कर दें, ए है टू, टू माइनस, फिर से क्लियर कर दें, टू माइनस का मतलब माइनस टू बिल्कुल फील नहीं लेंगे, टू माइनस का फील लेंगे x is less than two, x less than two के आगे का फंक्शन देखो टू एक्स माइनस थ्री। बहुत सिंपल क्वेश्चंस होते हैं कंटिन्यूटी के। एक्स की जगह 2 रखना है, माइनस टू मत रख देना, फिर से कह रहा हूं ये जस्ट ओनली एक नोटिफिकेशन है जो बताता है एक्स लेस देन 2 को, यानी कि लेफ्ट हैंड साइड से अप्रोच कर रहे हैं हम लोग। तो एक्स की जगह फाइनली आपको 2 ही रखना है बच्चों, टू टू जा फोर, फोर माइनस थ्री वन, और हमने देखा आर एच एल is not equal to LHL, the function f of x is discontinuous, discontinuous at x is equal to 2। यहाँ आपका क्वेश्चन कंप्लीट हो जाएगा, सिंपल। तो ये प्रेजेंटेशन आप लोगों को यहाँ पर रखना है। फिर इसी के अंदर जैसे अभी सिग्नम फंक्शन की मैंने बात की थी, डिसकंटिन्यूअस है, छोटा सा क्वेश्चन है, ऐसे दो तीन क्वेश्चन दिए हुए हैं, तो वो भी मैं यहाँ पर डिस्कस करना चाहूँगा। देखो एक क्वेश्चन हम लोग और लेते हैं, f of x is equal to mod of x upon x if x is not equal to 0 and this is 0, x equal to 0. Discuss the continuity of the function at x equal to 0, या यूं कहते हैं find all the point where given function is discontinuous. तो मॉड का कोई भी क्वेश्चन आए उसके लिए कॉमन स्टेटमेंट दे रहा हूं मैं, ध्यान देना है। कोई भी क्वेश्चन आ जाए मॉड का, सबसे पहले मॉड की डेफिनेशन अप्लाई करते हुए उसे ओपन करके उसका प्रेजेंटेशन दो। मॉड ऑफ एक्स, ये देखो बच्चों, प्लस एक्स अपॉन एक्स लिखेंगे when x is greater than zero, है ना। फिर मॉड के साथ इसी जगह हम बात करें एक्स लेस देन जीरो लेंगे आप, तो यहाँ कंसिडर करेंगे बच्चों माइनस एक्स अपॉन एक्स। देख पा रहे हैं, ये बुक का क्वेश्चन है, एक बार इसको टैली कर लें अगर। वैसे तो सिग्नम फंक्शन है ही बच्चों, ये सिग्नम फंक्शन को ही डिस्कस कर लेते हैं। हो सकता है कोई एक थोड़ा सा चेंज है एक क्वेश्चन के अंदर, इसी को चलने दो। ये देखो x less than zero पर माइनस एक्स के साथ ओपन कर दिया और ये ले लिया आपने जीरो। डायरेक्ट डिसीजन आ रहा है बच्चों, देखो यहाँ तो कुछ सोचने की जरूरत ही नहीं है। ये माइनस वन, ये प्लस वन, ये हुआ आर एच एल वन, ये हुआ L H L minus one और ये हुआ वैल्यू ऑफ फंक्शन जो कि क्वेश्चन में गिवन है। तीनों ही अनइक्वल है, इसका मतलब फंक्शन क्या होगा, डिसकंटिन्यूअस होगा। लिखने का तरीका मैंने बताया, क्या प्रेजेंटेशन रखना है। अब आते हैं कुछ मेजर क्वेश्चंस की तरफ बच्चों। देखो ये बुक का ही क्वेश्चन है, वापस से बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, यूं तो डायरेक्ट आंसर बता सकते हैं बिना पेन चलाए, डायरेक्ट डिस्कशन है। क्वेश्चन सुनो, find all the point of discontinuity of f where f is defined by function. ये है, आपको वो सब पॉइंट फाइंड करके बताने हैं जहां पर ये डिसकंटिन्यूअस है। Minus infinite to plus infinite बहुत सारे पॉइंट हैं, लेकिन पर्टिकुलर पे जाना पड़ेगा आपको। क्या लिखेंगे सोचो, देखो ध्यान से, माइनस थ्री के ऊपर फोकस करो, लेफ्ट और राइट पे फंक्शन अलग अलग, प्लस थ्री पे फोकस करो, लेफ्ट और राइट पे फंक्शन अलग अलग। So the possibility of discontinuity वो क्या बनती है, इन्हीं दो पॉइंट के ऊपर बनती है, माइनस थ्री पर और प्लस थ्री पर। तो सबसे पहला स्टेटमेंट आपका होगा, we know that the possible point of discontinuity are x is equal to minus three and x is equal to three. इन्हीं दो पॉइंट के ऊपर बच्चों डिसकंटिन्यूटी की पॉसिबिलिटी बनती है, बाकी सब जगह फंक्शन क्या होगा, कंटिन्यूअस होगा। हालांकि उसका प्रेजेंटेशन भी दिया जा सकता है बट रिक्वायर्ड नहीं है। देखो अब, अब डायरेक्ट आंसर की बात कर रहा हूं, फिर से प्रैक्टिस में भी होनी चाहिए सब चीजें। माइनस थ्री के ऊपर हम कंटिन्यूटी को डिस्कस करते हैं। सबसे पहले इस पॉइंट को देखो क्या लिखा है, एक्स के रेस्पेक्ट में इसको रीड करो, पहले एक्स को रीड करो। X is greater than minus three, greater than का मतलब आर एच एल, एक्स की जगह माइनस थ्री रखा, कितना आया सिक्स, आ गया right hand limit six. X less than minus three L H L देगा, एक्स की जगह माइनस थ्री रखा, मॉड है प्लस हो जाएगा बच्चों, माइनस थ्री प्लस मॉड से बाहर आके प्लस थ्री अगेन सिक्स, और x is equal to minus three पर भी यही फंक्शन है तो डेफिनेटली क्या देगा, सिक्स ही देगा। डायरेक्टली आप माइनस थ्री पुट करेंगे तो हम देख पा रहे हैं कि माइनस थ्री पर R H L, L H L and value of function तीनों क्या है, सेम है, और सेम है तो फंक्शन क्या है, कंटिन्यूअस है। थ्री पर चेक कर लेते हैं, इधर देखो लिखने का प्रोसेस फिर बताऊंगा, अभी पहले थोड़ा डायरेक्ट बिना पेन चलाए डायरेक्टली डिस्कशन। ये देखो थ्री के रेस्पेक्ट में बात कर रहे हैं, थ्री पे चेक कर रहे हैं हम कंटिन्यूटी को। X greater than three, greater than ये फंक्शन देगा आपको राइट हैंड लिमिट। एक्स की जगह आपने क्या पुट किया, थ्री पुट किया, सिक्स थ्री जा एटीन प्लस टू ट्वेंटी, यानी कि राइट हैंड लिमिट आ गई ट्वेंटी। और इसी तरीके से आप x less than three, ये दिख रहा है, तो x less than three पर ये minus two x, three put किया तो कितना आया बच्चों, minus six, twenty and minus six, R H L is not equal to L H L, function क्या होगा, डिसकंटिन्यूअस होगा। ठीक है, लेकिन अभी शुरुआत है, देखते जाओ। माइनस थ्री पे मैं बता रहा हूं, प्लस थ्री आप अपने आप करेंगे, कैसे प्रेजेंटेशन जाना है फिर से देख लो। ये आप राइट हैंड लिमिट लिखेंगे, limit x turns to mine right hand limit, ये नोटिफिकेशन लिखा आपने। फिर इसके बाद बच्चों लिमिट ए वो पॉइंट होता है जिसके ऊपर आप कंटिन्यूटी को डिस्कस कर रहे हैं, तो वो माइनस थ्री है, तो ए की जगह आप माइनस थ्री रखना, एग्जैक्ट सब्सटीट्यूशन जा रहा है, देखो ए की जगह मैंने माइनस थ्री रखा, ये प्लस लगा दिया, और माइनस थ्री प्लस का feel low, x is greater than minus three, x is greater than minus three, कौन सा फंक्शन काम में लेंगे, minus two x. Direct substitution method आप काम में लेते हैं, माइनस थ्री पुट करेंगे सिक्स आता है, ये आर एच एल हो गया। एल एच एल देखो, कंटिन्यूटी डिफरेंशिएबिलिटी के क्वेश्चन समझने के हिसाब से बहुत इजी होते हैं बच्चों, लेकिन कई बच्चों के क्वेश्चंस रहते हैं कि सर क्या लिखे हैं, सब कुछ दिख तो रहा है साफ साफ। और कई स्टूडेंट्स की कॉपी के अंदर जब हम देखते हैं तो ये चीज़ देखने को मिलती है। आर एच एल कितना, आर एच एल डायरेक्ट 6, ये वाला पार्ट गायब। एल एच एल बहुत क्लियर नजर आ जाता है क्योंकि यहाँ से सीधा डायरेक्ट आंसर लिखते हैं। तो ऐसे नहीं, एक 4 मार्क लेवल के क्वेश्चंस हैं ये। अब इनमें डायरेक्ट अगर ये चीज़ें रिप्रेजेंट करोगे बच्चों मज़ा नहीं आएगा। ए पुट कर रहे हैं, देखो 3 minus minus three of minus, head के ऊपर जो माइनस लगा हुआ है इसका फील क्या है, x less than minus three, ये लेस देन माइनस थ्री दिख रहा है। ये फंक्शन उठाओ, mod of x plus three, limit के मेथड काम में लिया, डायरेक्ट सब्स्टिट्यूशन, मॉड में वैल्यू डाली minus three plus three equal to six, और फिर वैल्यू ऑफ फंक्शन को रिप्रेजेंट करें जो कि इक्वलिटी से निकलेगा। X is equal to minus three पे फंक्शन क्या है, तो पहले तो फंक्शन को लिख देना जो कि दिया गया है mod of x plus three, और यहाँ से बच्चों एक बार एफ ऑफ माइनस थ्री की वैल्यू आप रिप्रेजेंट कर देंगे जो कि सेम आएगी 6, और फाइनली लास्ट में एक्सप्रेशन देंगे R H L L H L is equal to f of minus three, function is continuous at x is equal to minus three. तो इसी तरीके से अभी क्वेश्चन बाकी है, पूरा नहीं हुआ, प्लस थ्री पे भी बताना है और प्लस थ्री का काम तुम्हारा रहेगा, लिखने का प्रोसेस ये रहेगा। क्वेश्चन बहुत सारे हैं, देखते जाओ। इसके बाद लेते हैं बच्चों एक एक्सरसाइज का ही क्वेश्चन। एनसीईआरटी के बारे में थोड़ा सा क्लियर कर दूं, बुक में जो क्वेश्चन दिए हुए हैं जस्ट ओनली फॉर रेफरेंस। अब ये लेवल आना बंद हो गया है, यूँ मान के चलो। तीन चार क्वेश्चन जो अच्छे हैं वो मैं करा रहा हूँ, फिर उसके बाद कुछ एक्स्ट्रा क्वेश्चन हम लोग डिस्कस करेंगे और प्रीवियस ईयर के या एग्जाम्पलर के जो क्वेश्चंस होंगे वो मैं कराऊंगा आप लोगों को। अब जैसे ये क्वेश्चन है बच्चों, बुक का ही क्वेश्चन है, दो फॉर्मेट बताए थे मैंने, ये सेकंड फॉर्मेट के ऊपर है। क्वेश्चन क्या है देखो एक बार, find the value of k so that the function f of x is continuous at x is equal to pi by 2. X is equal to pi by 2 पर ये दिया गया फंक्शन यदि कंटिन्यूअस है, जो कि क्वेश्चन में गिवन है ऑलरेडी, तो इस k की वैल्यू बतानी है बच्चों आपको, ये k find करके बताना है, दिख रहा है? तो बहुत सिंपल भाई, क्या प्रोसेस होना चाहिए सोचो। अगर फंक्शन कंटिन्यूअस है तो हमें बहुत अच्छे से ये चीज पता है बच्चों, बहुत अच्छे से, कि right hand limit, left hand limit और वैल्यू ऑफ फंक्शन तीनों क्या होंगे, इक्वल होंगे। थोड़ा स्टेटमेंट काम में ले लेना। The given function f of x is continuous at x is equal to pi by 2 so that RHL is equal to L H L is equal to f of pi by two ये तीनों बराबर हैं। अब प्रेजेंटेशन की बारी आती है, क्या लिखें, तरीके और भी हैं। दो तरीके से इसका प्रेजेंटेशन देते हैं स्टूडेंट। कुछ बच्चे क्या करते हैं, राइट हैंड लिमिट और f of pi by two को इक्वल कर देते हैं, आंसर वहाँ से भी आएगा। L H L f of pi by two को बराबर कर दो, वहाँ से भी आंसर आएगा। लेकिन ज्यादा बेटर प्रेजेंटेशन क्या होगा बच्चों, थोड़ा सा इसको समझने की कोशिश करें। लिमिट की डेफिनेशन हम लोगों ने पढ़ी, पढ़िए। जब राइट हैंड लिमिट और लेफ्ट हैंड लिमिट दोनों बराबर होते हैं तो लिमिट एग्जिस्ट करती है पॉइंट के ऊपर, और जब लिमिट एग्जिस्ट करती है तो आर एच एल और एल एच एल का एक कंबाइंड फॉर्म मैंने आप लोगों को सिखाया लिखने का प्रोसेस। वो प्रोसेस क्या है? The combined form of R H L L H L, एक साथ दोनों चीज एग्जिस्ट तो कर ही रहा है क्योंकि लिमिट। तो आप क्वेश्चन की स्टार्टिंग कुछ इस तरीके से करें, इनके कंबाइंड फॉर्म से, limit x tends to a f of x के साथ, यहाँ से क्वेश्चन स्टार्ट करें। ये देखो, ए वो पॉइंट है जिसके ऊपर आप कंटिन्यूटी को डिस्कस कर रहे हैं या कंटिन्यूअस दिया हुआ है, ए की वैल्यू पाई बाई टू और f of x, R H L और एल एच एल के ऊपर कौन सा फंक्शन, कौन सा फंक्शन काम में लेंगे, ये टॉप वाला। ये तो बहुत साफ दे रखा है, देखो x is equal to pi by two पे वैल्यू ऑफ फंक्शन, और ये चीज पहले क्लियर कर चुका हूं, not equal to pi by two, R H L भी यहां से, एल एच एल भी यहां से, तो ये फंक्शन काम में लो, k cos x upon pi minus two x. अब इस क्वेश्चन के साथ लिमिट का एक मेथड हम लोग सीखेंगे। कुछ तो वहाँ बता दिए थे, कुछ यहाँ पर और मैं डिस्कस करता हूँ। अब जैसे ही बच्चों आप लोग सबसे पहला काम, कोई भी क्वेश्चन हो लिमिट का, एट फर्स्ट एक्स की जगह आप लोग ये पॉइंट डाल के देखते हैं। कॉस पाई बाई टू आपने यहाँ पर डाला, एक्स की जगह पर कितना आएगा, ये देखो k cos x upon pi minus two x. Yes, इधर देखो, जैसे ही एक्स की जगह आपने पाई बाई टू डाला, कॉस पाई बाई टू की वैल्यू जीरो बच्चों, और यहाँ पर भी एक्स की जगह आप पाई बाई टू डालेंगे, टू से two cancel, pi minus pi again zero. तो डायरेक्ट सब्स्टिट्यूशन मेथड काम नहीं कर रहा है बच्चों, इस चीज को देखो, क्योंकि ये कोई फाइनाइट वैल्यू नहीं है, ये इनडिटर्मिनेंट फॉर्म है, और जब तक इनडिटर्मिनेंट फॉर्म बना रहेगा ये आपकी लिमिट नहीं कहलाएगी, इस चीज को दिमाग में रखना। तो अब आगे बढ़ने के लिए लिमिट का जो सबसे बेस्ट मेथड यहाँ होगा वो होगा बच्चों सब्स्टिट्यूशन मेथड। तो क्लियर करूँ किस तरह के क्वेश्चन में आप सब्स्टिट्यूशन मेथड लगाएँगे। जीरो बाई जीरो फॉर्म आनी चाहिए और साथ में यहाँ ये जो देख रहे हैं यहाँ जीरो नहीं होना चाहिए बच्चों। X tends to a where a is not equal to zero, zero नहीं है, पाई बाई टू है। तो ऐसे क्वेश्चन को आप सब्स्टिट्यूशन से आगे बढ़ाओ, बहुत अच्छा रिजल्ट देगा। तो वो सब्स्टिट्यूशन कैसे होगा उस मेथड को समझो। आप क्या करते हैं, x की जगह a plus H यानी pi by two plus h put करना, ठीक है? और जैसे ही ये काम करते हैं तो क्या हो रहा है, जब x pi by two की तरफ अप्रोच करेगा तो h किसकी तरफ अप्रोच करेगा, पाई बाई टू से पाई बाई टू, देखो अप्रोक्स वैल्यू क्या निकल के आएगी, जीरो। तो साथ में h approach करेगा बच्चों जीरो की तरफ। ये सब्स्टिट्यूशन आप यहां देंगे। देखो अगली step, limit h tends to zero और k, x की जगह पर आप पुट करेंगे pi by two plus h. Method wise her question में डिस्कस कर लूंगा कंटिन्यूटी का, सारे लिमिट के मेथड आ जाएंगे one by one. And pi minus two x pi by two plus h, ये काम किया बच्चों आपने सब्स्टिट्यूशन मेथड। अब यहां आने के बाद एक जो बेसिक कैलकुलेशन है उसको करो। कॉस 90 प्लस थीटा क्या बन जाएगा, cos pi by two plus h क्या हो जाएगा बच्चों, minus sine h, minus sine h, इसी जगह बता दो। तो limit h tends to zero, k अपनी जगह है, कॉस 90 प्लस थीटा जो है आपको क्या दे रहा है, माइनस साइन एच। ठीक है, अब इधर देखो टू से टू कैंसिल हो रहा है, ये दिख रहा, पाई से पाई कैंसिल हो जाएगा, माइनस टू अंदर मल्टीप्लाई होगा, कितना आएगा, minus two h. Clear? Minus k और minus two, minus minus cancel, k by two constant है, बाहर आ जाएगा, के बाई टू बाहर। और इस पर ध्यान दो, limit h tends to zero sine h upon h, एक स्टैंडर्ड फॉर्मूला बन रहा है वन। तो फाइनली आपको यहां से मिलता है के बाई टू, कितना मिलेगा, के बाई टू। और ये के बाई टू किसके इक्वल होना है बच्चों, बहुत साफ नजर आ रहा है, देखो value of function f of pi by two की वैल्यू कितनी बन रही है, देखो f of pi by two जो कि क्वेश्चन में गिवन है थ्री, और चूंकि फंक्शन कंटिन्यूअस है तो के बाई टू किसके इक्वल होगा, थ्री के इक्वल। यहां लिखेंगे आप k by two equal to three, then k is equal to कितना, सिक्स। तो ये छोटा सा कैलकुलेशन इस क्वेश्चन में बनता है।